यालू लेलो कंदा लेलो सुबेसे ना एक आलू भिकाए ना अधा कंदा नहीं इस बार भिक रहा है अंगूर और स्वागत आपका 2023 में और 2023 की हमारे हर्वेस्टिंग चल रहा हैं अंगूर की तो छलो फिर आपको दिखाते हैं कि इस बार के अंगूर कैसे बने किस क्वालिट तो आज क्या हमारा प्लॉट कटिंग हो रहा है वाइट ग्रेप्स इलोंगेटिट लियानी लंबी वराइटी है यह प्लॉट है इसका नाम है अनुष्का तो यह हमारे भाहिलों के यहां पर कटिंग कर रहे है अच्छा माल तायार हुआ है साइस बढ़िया आई है और क्या होता है सीन में आपको बता देता हूं यह 5 kg का बकेट है 5 kg बकेट में पेड के नीचे कटिंग किया जाता है और लेकर जाए जाता है यह गाड़े से जाता है माल आगे और यहां पर उसका किया जाता है वजन है यहां पर होता है इसका वाजन यहां पर दस ग्राम कम क्यों डाल रहा है और यहां पचास ग्राम फालतों डालतों तो यह थीक है किसान का माल कम नहीं देतार किया कम आगा किसान को मिलता है भाषय को ज्यादा मिलता है तो दुनिया की रीद वह तो और यहां पर बंट थीब हो यह पनेट खफोग होता है यह पनेट यह पनेड עंगे के लिए जाने और यह बाक्स प्सका दुशिकाग मे zar़ता है रहे हो जाल रहे हो तो मतलब में तो यह है कि box के अंदर पांच किलो जाना चाहिए पर एक party जो है ऊपको box इंदर जाएगा तो यह तीन लाइन बैटी है यहां बैटे-वहां पर वाइन बाहि बैठ और आफे रिक्वेस्ट से जो माल है वो इंडिया में भी रहे है तो पिछली बार हमने जो है दुबई में बंगलादेश में भेज़ा बट इस बार जो है एक ट्रिक्ली हमने दखाए की जो क्वालेटी वाला माल है वह हम यहां पर इंडिया में भी पेजेंगे तो यह यहां पर आज जो है सब माटीरियल आ चुका है और यह अंदर जा रहा है बहुत बढ़िया रहता है नहीं पैकिंग करके मैं हमेशा बोलता हूं कि किसान को अगर अपना समान बेचना है तो अच्छे पैकिंग में सजाद जागे बेचो आपको पैसा बहुत अच्छी तरह से तो आज हमारे पर कितने लोग है वह भी किन लेते चलिए एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला वहां दोस्तों हुए सतारा अठारा गाड़ी के अंदर एक है ना उननीस लोग इधर है जो पैकिंग कर रहा है और यहां प सब गनागी जाए हम दो कितने बंदे बंदे हो गए हुँनिस और तेरह मतलब 32 बंद्जे हो गई हाज आज और हम से नागी तो फिर चलो फिर पैसा कितना बन रहा है मतलब क्या है इसका सीन में आपको दोड़ा सब बता देता हूं यह जो ग्रेप से हमारा इस बार गया है दूटी लगा के मंडी बैजाएगा वहां का कमिशन और फिर आपके पास पहुंचेगा तो आपके यहां पर ग्रेप लंबे वाले बढ़िया कॉलिटी एक पॉलिटी ग्रेप से चल रहा है वह हमें कमेंट में जुरूर बताना मैंने आपको बता था मारे यह पंदरा सो पेड है एक पेड़ पे ना कम से कव हम अभी हम कंट्रोल करते हैं कि कितने बुच्छे होने चाहिए इस वज़े से उसकी साइज अच्छी निकल जाती है तो यह यहां पर देखिए मैं निकाल दो तो यह बंच है तो यह मेरे को लग पर एक किलो के आसपास एक बंच निकलेगा प निकलेगा 25-25 माल निकलेगा जो तो बताओ कितने पैसे बन रहे हैं खर्चा भी आता इसके अंदर वैसे उसे ना सब नहीं बन रहा तो ठीक है फिर खतम करते हैं यह थी ग्रेप की स्टोरी फाइनली हर्वेस्टिंग तक हम पहुंच गया है अगला साल वापस से स्टार्ट करेंगे नया नए जोश से लंबाई यह देखो इसके लंबाई यह लंबाई है इस बार हमने किसी कॉंपेटिशन में पार्टी करेंगे तब तक के लिए बाई को सब्सक्राइब करो कि अभी वीडियो ने आ रहें किसन इंडिया में आया हुआ इसलिए मगर वह वापस जाएगा तो बना लेगा पता नहीं उसका मूड होगा तो अपने मूड के साथ से चलता है ओके लिए